पेन एक तरफ रख दो, उससे मेरे प्रवचन सुनते रहो, है ना। दो मिनट में रिवाइज कर लेंगे पूरा का पूरा। क्या बोला मैंने सर? Dalton atomic theory आपने पहले पढ़ा हुआ था, ठीक है। Dalton atomic theory का पहला पॉइंट क्या था कि सर कोई भी कंपाउंड जो होता है वो वेरी टीनी पार्टिकल से मिलकर बना हुआ होता है, है ना। और जो टीनी पार्टिकल्स होते हैं उनको क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है एटम। उन एटम का फंक्शन क्या होता है? उन एटम का फंक्शन ये है कि वो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। अगली हम बात करें यहाँ पे तो सर अगला पॉइंट ये है कि सर एटम को ना तो क्रिएट किया जा सकता है, ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। लेकिन ये बात बाद में गलत साबित हो गई जब डिस्कवरी हुई किसकी? न्यूक्लियर फ्यूजन और न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन की, ठीक है। वहां पे एटम्स को जोड़ करके हम नया एटम बना रहे हैं, एटम को तोड़ा भी जा रहा है, फ्यूजन फ्यूजन दोनों हो रहा है, तो इनकी वो इसका एक्सेप्शन हो गया है ना। अगली हम बात करेंगे कि सर किसी भी एलिमेंट के अंदर जितने भी एटम्स होते हैं वो सब क्या होते हैं? आइडेंटिकल होते हैं, सब एक दूसरे के भाई भाई होते हैं, उनकी फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती है। लेकिन हमने देखा कि आइसोटोप्स जो होते हैं वो आपने बाद में समझ भी लिया होगा कि जो isotop होते हैं उनमें मास नंबर क्या होता है? डिफरेंट होता है, उनका एटॉमिक नंबर क्या होता है? सेम होता है। तो वहां पे तो फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग अलग आ गई है, है ना, मास नंबर उनका बिल्कुल अलग आ चुका है, इसका मतलब ये भी इसका एक्सेप्शन हो जाएगा। अगली हमने बात की यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन ऑफ एटम के बारे में, sorry fundamental particles of atom के बारे में। fundamental particles of atom कौन कौन से थे? Electron, proton, neutron. Electron को ई से रिप्रेजेंट, प्रोटॉन को पी से रिप्रेजेंट, न्यूट्रॉन को एन से रिप्रेजेंट। चार्ज की बात की जाए तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस ई, प्रोटॉन के ऊपर प्लस ई और यहाँ पे न्यूट्रॉन के ऊपर जीरो चार्ज। ई का सिग्निफिकेंस क्या है? ई एक न्यूमेरिकल वैल्यू देता है, उसका वैल्यू कितना होता है? 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। अच्छा, मास की बात करें तो इलेक्ट्रॉन का मास कितना होगा? 9.1 point one into ten to power minus thirty one K G. Proton का कितना होगा? 1.6726 into ten to power minus twenty seven K G, ठीक है। इसका कितना था? माइनस थर्टी वन के जी है ना, इसका माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। इसका कितना है न्यूट्रॉन का, बताओ जल्दी से, 1.6749 into ten to power minus twenty seven K G. अब आपको देखने को मिल रहा होगा कि सर इलेक्ट्रॉन का मास तो ten to power minus thirty one order का है, प्रोटॉन का माइनस ट्वेंटी सेवन ऑर्डर का और न्यूट्रॉन का माइनस ट्वेंटी सेवन ऑर्डर का। इसका मतलब सर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है मास ऑफ प्रोटॉन और मास ऑफ न्यूट्रॉन से काफी कम है। तो हमने क्या लिख दिया? Mass of electron is very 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 less than that of mass of proton and mass of proton is almost equal to mass of neutron. क्या मेरी कहानी यहां तक समझ में आ गई आपको? पक्की बात है। आगे बढ़े। उसके बाद अपन ने क्या देखा? रिप्रेजेंटेशन ऑफ एटम। रिप्रेजेंट कैसे किया कि सर कोई भी एलिमेंट लिखा हुआ है, कोई भी एटम लिखा हुआ है, उसमें ऊपर तो क्या लिखा जाएगा? मास नंबर लिखा जाएगा, नीचे क्या लिखा जाएगा? एटॉमिक नंबर लिखा जाएगा। एटॉमिक नंबर क्या रिप्रेजेंट करता है? ये सर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को रिप्रेजेंट करता है। मास नंबर क्या रिप्रेजेंट करेगा? Total number of nucleons. Nucleons क्या होते हैं? जो सर न्यूक्लियस के अंदर जो स्पीसीज प्रेजेंट है, जो पार्टिकल्स प्रेजेंट है कौन कौन से है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, उनका जो सम होगा वही क्या होगा, मास नंबर होगा, यानी कि A is equal to P plus N, जहां पे P क्या है नंबर ऑफ प्रोटॉन, N क्या है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। कहानी समझ में आ गई। उसके बाद हमने एक स्टेटमेंट लिखा था कि किसी भी न्यूट्रल एटम के लिए जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही उसमें प्रोटॉन होते हैं, उतने ही उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं। कहानी समझ में आ गई। अगली हमने टर्म बात की यहाँ पे isotop के बारे में। isotop क्या था कि sir same atomic number but mass number is different. फिर हमने एक एग्जांपल देखा यहाँ पे हाइड्रोजन के तीन अपने isotop देखे, one H one, one H two, one H three, जहां पे एटॉमिक नंबर तो तीनों का वन है लेकिन मास नंबर वन टू थ्री है। isobar के बारे में बात की। isobar क्या था कि सर isotop का उल्टा कर दो। isobar में क्या हो जाएगा सर, एटॉमिक नंबर तो अलग अलग रहेगा, मास नंबर यहां पे डिफरेंट हो जाएगा। उसके बाद हमने देखा आइसोइलेक्ट्रॉनिक। आइसोइलेक्ट्रॉनिक का मतलब क्या है sir, same number of electrons, ठीक है। और उसके बाद में बहुत सारे आपने एग्जाम्पल भी देख लिए, है ना, जहां पे दस दस इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं, है ना। अच्छा, अगली हम बात करें यहाँ पे किसकी, isotones की। सर जहां पे न्यूट्रॉन्स जो है वो सेम है, देखें कार्बन सिक्स सी फोर्टीन और एट ऑक्सीजन सिक्सटीन, दोनों में देखा जाएगा तो न्यूट्रॉन्स कितने आ रहे हैं, एट एट आ रहे हैं। कहानी समझ में आ गई आपको, है ना। भाई फोर्टीन माइनस सिक्स कितना हो गया, एट हो गया, इधर कितना हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एट, एट। तो यहाँ पे ये isotones. ये पूरी आज की क्लास का रिवीजन, ज्यादा से ज्यादा मुझे पांच मिनट लगे होंगे, ठीक है।